नमस्कार बच्चों, आप सबका स्वागत है आपका प्यारा channel AtoZ study point पर। बच्चों देख रहे हैं आज मीना शुक्ला के कमेंट से video अपलोड की जा रही है। तो किस तरह से हम OMR sheet पर आंसर क्वेश्चन को ड्रिल करते हैं उसी के बारे में बताए थे। तो आज का क्लास को हम शुरू कर रहे हैं नागरिक शास्त्र पाठ्य पुस्तक से। तो आप नागरिक शास्त्र पाठ्य पुस्तक से अपना किताब खोलेंगे और उसको थोड़ा सा देख सकते हैं। चलिए क्लास को देखते हैं क्या लिखा है। लिखा है कि भारत में संविधान कब लागू हुआ था। तो ऑप्शन आपके पास है क नंबर, ख नंबर, ग नंबर और घ नंबर। तो देखिए बच्चों इसका आंसर होगा 26 जनवरी 1950 को। तो इसको कैसे लगाएंगे इसको अच्छी तरह से देखिए। आपका आंसर क्या होगा, गौ नंबर आंसर हो गया। तो एक का गौ नंबर यानी एक दो तीन नंबर यहाँ लगाएंगे आप। देखिए एक का तीन नंबर में यहाँ पर आप इस तरह से कलर करेंगे। यहाँ देखते चलिए अच्छी तरह से, ये आपका यानी पूरी तरह से आपको कलर कर देना है। इस तरह से जो भी आंसर आपका बच्चा हो तो इसे आप अच्छी तरह से घेर लेंगे, पूरे कंप्लीट हो जाएगी। दो नंबर में देख लें, भारत कितने किलोमीटर वर्ग क्षेत्र में फैला हुआ है। कितना फैला हुआ तो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर, यानी बत्तीस सतासी दो सौ तिरसठ ये आपको लिखना है। तो इसको इकाई दाई करके लिखेंगे, इकाई दाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार लाख दस लाख। तो बत्तीस लाख सतासी हज़ार दो सौ तिरसठ किलोमीटर तक ये भारत का क्षेत्र फैला हुआ है। तो दो का आंसर आपका गौ नंबर हुआ। तो इसको कैसे बनाएंगे इसको देखिए अच्छी तरह से। ये आपका दो नंबर हो गया, तो दो का गौ नंबर यहाँ आ गया। तो इस तरह से इसको रंग कर देंगे और बाकी को छोड़ देना है। बाकी को छोड़ने का मतलब ये होता है बच्चों कि इस लाइन में अब किसी को रंग नहीं कीजिएगा, एक ही को रंग कीजिएगा। एक नंबर में एक आंसर हुआ तो इसी को रंग कीजिएगा और किसी को रंग नहीं कीजिएगा, नहीं तो आपका आंसर गलत हो जाएगा। इस बात को याद रखिएगा। आइए क्लास को आगे करते हैं। आप देख रहे हैं बच्चों आपके पास कौन सा क्वेश्चन आ चुका है कि सरहुल कर्मा दसई एवं सोहराय त्यौहार किस राज्य में मनाया जाता है। तो ये मनाया जाता है झारखंड राज्य में। इस चीज़ को याद रखिएगा। आइए बच्चों देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चार नंबर पर निम्न में से कौन सा नृत्य झारखंड में किया जाता है। तो पाइका नृत्य जो है ये झारखंड में किया जाता है। पाँच नंबर क्वेश्चन को देखते हैं, भारत में कितनी भाषाएं बोली जाती है। तो देखिए भारत में कितनी भाषाएं बोली जाती है, तो सत्रह सौ भाषाएं बोली जाती है, ये आपका आंसर होगा। और छः नंबर का क्वेश्चन को देख रहे हैं, संविधान की आठवीं अनुसूची में कितनी भाषाओं को मान्यता दी गई है। तो बाईस भाषाओं को मान्यता दी गई है। जैसे छः का आपका गो नंबर आंसर हुआ। तो बच्चों ध्यान रहे कैसे लगाएंगे आंसर को देखते चलिए। ये छः नंबर हो गया, छः का गो नंबर आपका ये आंसर हो गया। इस तरह से इसको लगाएंगे अच्छी तरह से। ये देखिए तो ये मीना शुक्ला की कमेंट से वीडियो अपलोड की जा रही है। टुलिप किचन भी कमेंट किए थे कि सर नागरिक शास्त्र का बताइए। ये दोनों बच्चे जो हैं काफ़ी ही मेहनती हैं, परिश्रमी बच्चे हैं और ये कमेंट किए तो हमें काफ़ी खुशी हुई कि उसकी मदद करनी चाहिए। आइए बच्चों क्वेश्चन को देखते हैं क्या लिखा हुआ है कि सर्वप्रथम किस वर्ष भाषा के आधार पर राज्य का गठन किया गया था। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, उन्नीस सौ तिरपन इसका आंसर होगा। और आठ नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, सर्व भारत में सर्वप्रथम भाषा के आधार पर किस राज्य का गठन किया गया था। तो इसका आंसर क्या लिखेंगे बच्चों, आंध्र प्रदेश लिखेंगे। ये आपका भाषा के आधार पर इस राज्य का गठन किया गया था। नौ नंबर में देख रहे हैं क्या लिखा है कि जन गण मन राष्ट्रगान किसने लिखा था। तो ये तो आप जान रहे हैं रविंद्रनाथ टैगोर जी ने लिखा था। तो आपका नौ का गौ नंबर आपका आंसर हो गया। OMR sheet में वैसे लिखेंगे, कैसे लिखेंगे देख लीजिए। इसका नौ का गौ नंबर हो गया, तो यहाँ देख लीजिए अच्छे से, ये नौ नंबर आपका है और गौ नंबर आपका ये आ गया। तो इसको यहाँ से अच्छी तरह से इसको पूरा का पूरा आपको कलर कर देना है। ये देख लीजिए, ये आपका कंप्लीट हो गया। बच्चों इस तरह लिखेंगे और इसका बाहर नहीं लिखेंगे। दस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों, क्या लिखा है कि श्रावणी मेला किस शहर में लगता है। तो आप जान रहे हैं सावन मेला आपका देवघर में लगता है, तो ये आपका आंसर होगा, देवघर को लगाएंगे। उसके बाद क्वेश्चन नंबर देख रहे हैं, रथ मेला किस शहर में लगता है। तो रथ मेला आपका जो होता है वो आपका जगन्नाथपुरी में लगता है, तो रांची में है। तो ये आपका आंसर है ग्यारह का कौन नंबर आंसर होगा। बारह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं क्या लिखा हुआ है। बारह नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों, क्या रहा कि निम्न में से कौन सामाजिक भेदभाव का स्वरूप नहीं है। तो देखिए इसमें लिखा है लैंगिक भेदभाव, भाषाई भेदभाव, गोवा में शारीरिक बनावट के आधार पर भेदभाव और घ नंबर में लिखा कोई नहीं। जबकि ये आपका जो है सभी भेदभाव हैं, लेकिन करा भेद का स्वरूप नहीं है तो घ नंबर लिखना है कोई नहीं, इसमें नहीं है, क्योंकि ये सामाजिक भेदभाव नहीं है, ये रूढ़िवादी का भेदभाव है, इसलिए आंसर आपका घ नंबर होगा। बच्चों देख रहे हैं तेरह नंबर क्वेश्चन आपके पास दिखाई दे रहा है, किसी महिला को डायन कहने पर शिकायत करने के लिए झारखंड सरकार द्वारा जारी की गई टोल फ्री नंबर क्या है। तो ये बता सकते हैं आप। अगर आप किसी महिला को बिना खदी बदी का कुछ गलत शब्द का प्रयोग करते हैं तो ये डायन शब्द का जो प्रयोग किया गया अधिकतर ग्रामीण क्षेत्र में कहा जाता है और ये किया जाता है, तो आप झारखंड सरकार का टोल फ्री नंबर जारी कर दिया गया है तो उस पर आप कॉल कर सकते हैं। उसका नंबर है वन एटी वन, एक सौ इक्यासी नंबर पर कॉल करेंगे तो आपका रिस्क कवर कर लेंगे और आपको कानूनी कार्रवाई की जाएगी। आइए बच्चों चौदह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। भारत में गांव की संख्या है लगभग कितनी है, यानी आपको लगभग बता रहे हैं कितनी है, तो लिखेंगे छः लाख से अधिक गांव भारत में दर्शाई गई है। आइए पंद्रह नंबर क्वेश्चन को देखते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन कर रहा है बच्चों कि एक सीमांत किसान के पास जमीन होता है कितना होता है, इसको आप बताएंगे। तो वो कहता है एक सीमांत किसान के पास जमीन होनी चाहिए कितना, एक एकड़ होनी चाहिए, उससे अधिक नहीं होनी चाहिए या उससे कम नहीं होनी चाहिए। आपका आंसर होगा पंद्रह का कौन नंबर।
सोलह नंबर देख रहे हैं, कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार किस वर्ष में संविधान सभा के चुनाव हुए थे? तो आंसर इसका क्या होगा, जल्दी से आप देख सकते हैं, उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी में इसका चुनाव हुआ था। तो आंसर आपका ख नंबर हो गया। सत्रह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, क्या लिखा है कि संविधान सभा में कितनी महिला सदस्यों को शामिल किया गया था? तो इसका आंसर आप चुनेंगे, धीरे से चुनिए और बताइए कि इसका आंसर क्या हो सकता है। ऑप्शन देखिए आपके पास है बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह। तो इसका आंसर आपका होगा, अच्छी तरह से देखते चलिए कौन सा आंसर होगा आपके पास, देखते चलिए जल्दी से बताइएंगे। आंसर आपका पंद्रह होगा बच्चों, यानी घ नंबर। अठारह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन किस वर्ष को संसद भवन के केंद्रीय कक्ष में आरंभ किया गया था? तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस में किया गया था। उन्नीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं बच्चों, आपके पास क्वेश्चन आ चुका है, अच्छी तरह से देखें इसको कि संविधान सभा ने प्रारूप समिति की नियुक्ति कब की? तो इसका आंसर क्या होगा? आंसर आपका कौन नंबर होगा, उनतीस अगस्त उन्नीस सौ छियालीस। बीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, क्या कहा रहा है, भारतीय संविधान का जनक किसे कहा जाता है? तो आंसर क्या होगा, भीमराव अंबेडकर को कहा जाता है। इक्कीस नंबर क्वेश्चन है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कब बने थे? तो इसका आंसर होगा कौन नंबर में होगा, ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को वो निर्वाचित हुए थे। बाईस में है कि संपूर्ण संविधान के निर्माण निर्माण में कितना समय लगा था? तो इसका आंसर बच्चों क्या होगा, तो संपूर्ण संविधान के निर्माण में कितना समय लगा था? तो दो वर्ष ग्यारह महीना अठारह दिन लगा था। तो आपका ख नंबर ऑप्शन सही होगा। और इसको आप लगाएंगे OMR sheet पर कैसे लगाएंगे तो देख लीजिए, क्वेश्चन नंबर बाईस आपका है। तो क्वेश्चन नंबर बाईस को आप देखेंगे कहाँ पर है, अच्छी तरह से इसको देखें, मिलाते चलिए और देखें कि बाईस नंबर कहाँ है। ये देखिए बाईस नंबर आपका यहाँ है और ऑप्शन आपका आंसर कौन सा है, दो नंबर। तो दो नंबर में इसको कलर कर देना। बच्चों ध्यान रहे, इसी तरह बनाइएगा, ये ना कि यहाँ रंगा दिए फिर यहाँ रंगा देंगे फिर यहाँ रंगा देंगे, ऐसा नहीं रंगाइएगा, एक ही जगह रंगाइएगा। उम्मीद है आपको कहीं भी कोई कंफ्यूज नहीं होनी चाहिए। आइए क्वेश्चन को आगे बढ़ाते हैं। उसके बाद देख रहे हैं बच्चों तेईस नंबर क्वेश्चन आ गया है कि निम्न में कौन एक सरकार का प्रमुख कार्य नहीं है, यानी सरकार किस कार्य को नहीं कर सकती है तो उसके बारे में कहा रहा है। तो देख सकते हैं आपके पास क्वेश्चन है, ऑप्शन शिक्षा, स्वास्थ्य, राष्ट्रीय सुरक्षा, विदेश यात्रा का संबंध। तो बताएंगे बच्चों आंसर इसका क्या हो सकता है। आंसर आपका होगा विदेश यात्रा का प्रबंध, ये सरकार नहीं करती है।
चौबीस नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में कौन एक सरकार का <clears throat> अंग नहीं है? तो देखिए कौन नंबर ऑप्शन है, व्यवस्थापिका, प्रेस, कार्यपालिका, न्यायपालिका। तो आंसर जल्दी से चुनिए और अपना फीडबैक दीजिए। तो आंसर आपका होगा ख नंबर, प्रेस। पच्चीस नंबर क्वेश्चन है कि लोकतांत्रिक सरकारों में शासन की शक्ति निहित रहती है। कौन नंबर है, राजा का हाथ में, राज परिवार के हाथ में, जनता द्वारा चुने गए प्रतिनिधियों के हाथ में, या इनमें से कोई नहीं। तो बता सकते हैं इसका आंसर क्या होगा? तो जनता द्वारा चुनी गई शक्ति जो होती है वो लोकतंत्र में शामिल होता है। छब्बीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, क्या लिखा हुआ है अच्छी तरह से देखें। छब्बीस नंबर क्वेश्चन आप पढ़ रहे हैं कि लोकतांत्रिक चुनाव प्रक्रिया में शामिल होने के लिए भारत में मतदान करने की न्यूनतम उम्र सीमा क्या है? तो क्या लिखेंगे, अठारह वर्ष होती है। या अठारह वर्ष जब आपका हो जाएगा बच्चों तो आप क्या करेंगे, इलेक्शन देंगे, सरकार को चुनेंगे और प्रधानमंत्री बनाएंगे, मुखिया बनाएंगे, जो भी हो तो आप मत के अधिकार हैं। तो जिस व्यक्ति की उम्र अठारह वर्ष हो जाती है तो मतदाता कहलाते हैं। याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन आपको परीक्षा में पूछ सकता है। तो सत्ताईस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं क्या लिखा है कि निम्न में किस स्थान पर आयोजित महिला अधिकार सम्मेलन में महिलाओं के लिए मताधिकार की मांग की गई थी? तो आंसर क्या लिखेंगे बच्चों, आंसर आपका लिखेगा सेनेका फॉल्स, न्यूयॉर्क में ये कहा गया था। ये आपका ऑप्शन सही है। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। देखें, वही महिला एवं पुरुष मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं जिनकी आयु क्या होती है। अच्छी तरह से देखते चलिए, वही महिला एवं पुरुष मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं जिनकी आयु हो, कितनी आयु हो, पंद्रह वर्ष का होगा, नहीं, सोलह वर्ष का होगा, नहीं, तो कितने वर्ष का होगा, जल्दी से बताइए इसका। तो लिखेंगे इसका अठारह वर्ष। अठारह वर्ष यदि जिसका अधिक हो गया तो वो मताधिकार का प्रयोग कर सकता है। तीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, इनकी नियुक्ति सरकार द्वारा होती है। किसकी दूरी, किसकी नियुक्ति सरकार द्वारा होती है बच्चों, इसका देख लीजिए अच्छी तरह से क्या क्या क्वेश्चन दिया है। क्वेश्चन तो बहुत अच्छा है, लेकिन आंसर भी देख लीजिए। सरपंच, वार्ड सदस्य, पंचायत सचिव, इनमें से कोई नहीं। बच्चों इनमें से कोई नहीं का मतलब यह है कि यदि यह आंसर नहीं होगा, ये आंसर यदि नहीं होगा, ये यदि आंसर नहीं होगा तो अंत में इसको लगाएंगे। इनमें से कोई नहीं का यही अर्थ होता है बच्चों, ध्यान रखेंगे, इसको भूलिएगा नहीं। तो इसका आंसर क्या होगा, गौ नंबर होगा पंचायत सचिव। ये आपका आंसर हो गया। बच्चों आपने देखे कि एक से तीस नंबर तक अभी आपका हम Question Answer करा दिए हैं। ये video आपको कैसा लगा, कैसा महसूस हो रहा है, video को पाते ही फीडबैक अवश्य देंगे और दोस्तों को Share करते चलिए। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी subscribe कर लें और अपनी एग्जाम प्रिपरेशन को बरकरार जारी रखें।
बच्चों देख रहे हैं इकतीस नंबर क्वेश्चन क्या आ चुका है कि झारखंड के पंचायत में महिलाओं को आरक्षण प्राप्त है, कितने फिफ्टी परसेंट आरक्षण है महिलाओं के लिए। तो आप सुना आपका घ नंबर सही होगा बच्चों। इस तरह से इसको लगाएंगे अच्छी तरह से, घबराइएगा नहीं, मन लगाकर पढ़ाई करें, अध्ययन करें, और अगर कुछ दिक्कत हो तो कमेंट भी करें या व्हाट्सएप भी कर सकते हैं या अर्जेंट में कॉल भी कर सकते हैं हमें आप। आइए क्वेश्चन देखते हैं बत्तीस नंबर क्या लिखा है कि ग्रामीण रोजगार कार्यक्रम के लिए पंचायत को पैसे कहाँ से प्राप्त होती है। तो इसके बारे में आपको बच्चों जानकारी रखनी चाहिए। तो कहाँ से आती है? सरकार से पैसे आते हैं। ऑप्शन आपका क्या हो गया? गो नंबर हो गया बच्चों। लिखा है कि तैंतीस नंबर में झारखंड में कितने नगर निगम हैं, तो इसका आंसर क्या देंगे बच्चों? जल्दी से आप सोच लीजिए आंसर क्या देंगे। पांच नगर निगम आपको दर्शाया गया है, ऑप्शन भी आपके पास नीचे दिखाई दे रहा है, अच्छी तरह से इसको देखें। उसका चौंतीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों, क्या लिखा है कि झारखंड नगर पालिका अधिनियम किस वर्ष पारित किया गया है। तो चौंतीस नंबर का आंसर क्या होगा बच्चों, देख रहे हैं अच्छी तरह से, 2011 में इसको पारित कर दिया गया था। पैंतीस नंबर क्वेश्चन देखते हैं कि मुद्रा का प्रारंभिक स्वरूप था, तो मुद्रा का प्रारंभिक स्वरूप क्या था इसको आप बताएंगे। तो पहले था वस्तु का मुद्रा, यानी वस्तु का विनिमय किया जाता था, उसके बाद कागजी मुद्रा हुआ और सिक्का मुद्रा हुआ। छत्तीस नंबर क्वेश्चन को देखते हैं बच्चों, ये नागरिक शास्त्र की क्वेश्चन है बच्चों, याद रखेंगे, भूलेंगे नहीं। छत्तीस नंबर क्वेश्चन देख रहे हैं क्या लिखा है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है कि भारत में सबसे पहले किस प्रकार के सिक्के बने थे। तो इसको अच्छी तरह से समझिए, सोना का बना था, चांदी का बना था, तांबा का बना था या एल्युमिनियम का बना था। तो इसका आंसर क्या होगा बच्चों, थोड़ा सा जल्दी से आप ढूंढिए, आंसर आपका होगा, अच्छी तरह से देखते चलिए कैसा था। पहले चांदी का था, जी हाँ, पहले चांदी के सिक्के चलाए गए थे। तो आपका ऑप्शन क्या होगा, ख नंबर ऑप्शन होगा। सैंतीस नंबर देखते हैं, आज जो सिक्के चलते हैं वे किस धातु के बने होते हैं, तो उसको जल्दी से देखिए। क में सोना है, ख में एल्युमिनियम है, ग में निकेल है और घ में है ख और ग दोनों। इसका मतलब बच्चों ये हुआ तो ख और ग दोनों को मिलाने से क्या आज के सिक्के निर्माण हो रहे हैं? बिल्कुल हो रहे हैं। तो आपका ऑप्शन क्या होगा, सैंतीस का देख रहे हैं, सैंतीस का आंसर को देखते चलिए जल्दी से, घ नंबर आपका सही होगा। अड़तीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, क्वेश्चन बहुत ही अच्छा लाजवाब है बच्चों, देखते चलें। अगर आपको इस तरह और video चाहिए तो कमेंट अवश्य करेंगे। आइए अड़तीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि मुद्रा के माध्यम से कौन सी आर्थिक प्रक्रिया संपन्न होती है, तो बताएंगे बच्चों इसका आंसर क्या होगा, जल्दी से आप बताएंगे कि आंसर आपका क्या हो सकता है। तो इनमें होगा सभी, लेन देन भी करते हैं, भुगतान भी करते हैं और कीमत भी देते हैं, तो इनमें आपका सभी आंसर आपका सही होगा। उनचालीस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं क्या लिखा है कि प्लास्टिक मुद्रा का उदाहरण है, तो प्लास्टिक मुद्रा का उदाहरण क्या है, ख नंबर होगा बच्चों।
आप मेरे इस video को देखें, आपको कैसा लगा कमेंट अवश्य करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब करें और पढ़ाई को जारी रखें।